Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की pick a card reading है और आज हमारा टॉपिक है whataretheythinking। आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, ये हम जानेंगे। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है और बिल्कुल timeless है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप सब लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं। आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर वन है ये कार्ड ए टू आई के साथ, ऑप्शन नंबर टू है ये कार्ड जे टू आर के साथ, ऑप्शन नंबर थ्री है ये कार्ड एस टू जेड के साथ। तीनों में से जहाँ पर आपका या आपके पार्टनर का नेम इनिशियल आता है उसी में आपकी रीडिंग है। आपने अपनी मर्ज़ी से सिलेक्शन करनी है कि आप अपने नेम इनिशियल से देखना चाहते हैं या अपने पार्टनर के। सो, बाकियों के लिए आप इन कार्ड्स के इमेजेस से चूज़ कर सकते हैं और अगर आप दो देखना चाहते हैं, तीनों देखना चाहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तीनों के टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में हैं, स्किप करके आप अपना आंसर देख सकते हैं। सो, मैं स्टार्ट करूँगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि ये वाला कार्ड सेलेक्ट किया था ए टू आई के साथ, ये आपकी रीडिंग है। हम देखेंगे कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। सो, ये उनकी ओवरऑल थॉट्स को रिप्रेजेंट करेगा कार्ड। सो, इस पर लिखा है let there be closeness between you but always give each other space. Love never claims, it simply allows and gives. So इससे बहुत से मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं। एक तो ये कि आपके पर्सन नो मैटर what, आप जितने भी एक दूसरे से दूर हैं स्टिल uh, आपके लिए सोचते हैं, आप आपके लिए बहुत ज़्यादा उनके दिल में फीलिंग्स हैं। दूसरा ये कि समटाइम्स उनको स्पेस चाहिए होती है। और इसके अलावा आई डू फील कि यहाँ पर एक अनकंडीशनल लव की वाइब भी है कि ये इंसान अनकंडीशनली आपसे प्यार करते हैं। They really want to go with the flow. तीसरा ये भी मैसेज यहाँ पर आ रहा है। सो, वो चीज़ों को फोर्स करने पर बिलीव नहीं करते हैं, they just want to go with the flow और देखना चाहते हैं कि नेचुरली चीज़ें कैसे अनफोल्ड होती हैं इस कनेक्शन में। सो, अब हम कुछ ओवरऑल uh, थॉट्स भी और आपके पर्सन की देख लेते हैं, फिर हम टैरो से देखेंगे कि वो क्या सोच रहे हैं। सो सिक्स कार्ड्स हैं आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स के लिए। What are they thinking?
सो सबसे पहले हमारे पास है डू और डाई। सो मे बी आपके पर्सन को लगता है कि this is a do or die situation. आप लोगों के दरमियान हो सकता है कि सिर्फ अभी फ्रेंडशिप है, या ये इंसान चाहते हैं कि आप दोनों की फ्रेंडशिप स्ट्रॉन्ग हो। Um, फिर है हमारे पास चेंज। सो आपके कनेक्शन को अब एक चेंज की ज़रूरत है और आपके पर्सन को इस वक्त uh, आप कह लें कि वो एंक्शियस हैं किसी चेंज को लेकर। मे बी वो चेंज होना नहीं चाहते हैं अभी, मे बी उनके लिए चेंज बहुत अनकंफर्टेबल होता है। फिर है हमारे पास invitation and then intuition. So आपके पर्सन इस वक्त कनेक्ट करने की कोशिश करें अपनी इंटुइशन से। ये भी हो सकता है कि वो आपको इस वक्त कहीं पर इनवाइट करने के बारे में सोच रहे हैं। सो लेट्स सी वो क्या सोच रहे हैं। सो, इस डेक के बारे में बहुत से लोग पूछते हैं। सो, ये एवरीडे टैरो है जो मैं यूज़ कर रही हूँ। लेट्स सी ये इंसान आ, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, whataretheythinking. कुछ लोगों के दरमियान हो सकता है कि रिलेशनशिप ना हो, सिर्फ फ्रेंडशिप हो, बट ये इंसान आपकी फ्रेंडशिप के बारे में काफ़ी सोचते हैं कि वो आपकी इस फ्रेंडशिप को खोना नहीं चाहते हैं। हमारे पास है द लवर्स, फिर है द एम्प्रेस। वाओ, सो यहाँ पर तो मुझे लव नज़र आ रहा है, चाहे आप में फ्रेंडशिप है, whatever the situation is. Knight of swords, ये इंसान इनके दिल में आपके लिए बहुत डीप फीलिंग्स हैं। Wow, the sun. Bottom of the deck पर हमारे पास है थ्री ऑफ कप्स। वाओ, सो यहाँ पर पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो है, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini भी आप ऐड कर लें। ये स्टार साइंस हैं, लेकिन मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच हो रही है तो बिल्कुल आपकी ही रीडिंग है। आपने एनर्जी पे फोकस करना है, स्टार साइंस पर नहीं। सो ये इंसान अगर तो आपकी फ्रेंडशिप सिचुएशन है, वो ये सोच रहे हैं कि अब वो आपके साथ एक रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं, वो रेडी हैं आपके साथ रिलेशनशिप बनाने के लिए, कन्फेस करने के लिए, अपना प्यार आपके साथ आगे बढ़ने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, बिकॉज़ उन वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, उनके दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा फीलिंग्स डेवलप हो चुकी हैं। सो वो यही सोच रहे हैं कि वो आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, वो आपको बताना चाहते हैं कि आप उनके लिए कितने स्पेशल हैं। सो मे बी ये रियलाइजेशन आपके पर्सन को बहुत रिसेंटली हुई है, बिकॉज़ ये इंसान आपकी कंपनी में बहुत इंजॉय करते हैं। ये ऐसा रिलेशनशिप भी हो सकता है जो फ्रेंडशिप से स्टार्ट हुआ था। सो, ये इंसान बहुत ज़्यादा उनके दिल में, उनकी नज़र में कदर है इस फ्रेंडशिप की जो आपकी उनके साथ है। सो, ये इंसान फ्रेंडशिप से आगे लेकर जाना चाहते हैं इस कनेक्शन को, अगर सिर्फ फ्रेंडशिप है आप लोगों की। सो आई डू फील कि ये इंसान आपसे कुछ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, uh, बहुत ज़्यादा आपके साथ खुशी महसूस करते हैं। सो आई डू फील के विद द इनविटेशन, फिर the sun, three of cups, ये सेलिब्रेशन की एनर्जी, आई रियली फील कि ये इंसान आपको लिटरली uh, कहीं पर इनवाइट करना चाहते हैं, कुछ ना कुछ वो प्लान कर रहे हैं, uh, कोई सेलिब्रेशन की ही एनर्जी है, कोई event, may be Valentine's Day, कुछ ना कुछ वो प्लान कर रहे हैं आपके लिए। सो, ये इंसान इस वक्त सिर्फ यही प्लानिंग कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि उन्होंने आपके साथ सेलिब्रेट करना है, मे बी आपको कहीं पर लेकर जाना है साथ, बट बहुत ज़्यादा ये इंसान खुश नज़र आ रहे हैं। ये जो एंग्जाइटी यहाँ पर आई, I feel कि ये पॉजिटिव सेंस में है। नर्वस हैं मे बी <clears throat> जो वो आपके लिए प्लान कर रहे हैं उसको लेकर मे बी वो नर्वस हैं, बहुत एक्साइटेड हैं। सो ये पॉजिटिव वे में उनकी ये जो एंक्शियस एनर्जी है ये बड़ी पॉजिटिव सी है। uh, ये इंसान एक्साइटेड हैं जो भी वो आपके लिए करना चाह रहे हैं, जो भी वो प्लान कर रहे हैं उसको एग्जीक्यूट करने के हवाले से ये इंसान बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं कि आपका रिएक्शन क्या होगा, आपको कैसा फील होगा जब आप वो सरप्राइज़ देखेंगे, या I don't know, कुछ ना कुछ इस तरह का है जो वो ये सोच रहे हैं कि आपको बहुत ज़्यादा खुशी देगा। So with the change again आप लोगों के कनेक्शन में चेंज आ रहा है, यानी आप एक फ़ेज़ से अब नेक्स्ट फ़ेज़ में जाने वाले हैं इस कनेक्शन के। जिस भी फ़ेज़ में इस वक्त आपका ये कनेक्शन है ये उससे एक नेक्स्ट फ़ेज़ में जाने वाला है। सो विद द एम्प्रेस, आप लोगों को पता है ये इंसान ये सोचते हैं कि आप उनके लिए ये एम्प्रेस हैं, चाहे आप मेल हो या फीमेल। वो ये सोचते हैं कि आप उनके लिए परफेक्ट हैं, आप उनका परफेक्ट मैच हैं, बल्कि दे रियली फील कि आप उनसे अबव हैं। दे रियली फील कि आप में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, आप you know हर तरह से, हर लिहाज से यू आर एब्सोल्युटली वंडरफुल। ये इंसान आपके बारे में बहुत अच्छा सोचते हैं और वो बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं कि आप कैसे उन्हें मिल गए। सो, मेरे जहन में वो गाना आ रहा है, कैसे मुझे तुम मिल गई, किस्मत पर आए ना यकीन, वो वाला गाना। सो, हो सकता है कि आप में से किसी का फेवरेट सॉन्ग हो, बट सुन लीजिएगा, हो सकता है उस गाने में कोई आपके लिए मैसेज हो इम्पोर्टेंट। सो लेट्स सी ये इंसान और क्या सोच रहे हैं आपके लिए, whataretheythinking, let's see. ओह, एक कार्ड नीचे गिर गया और आप लोगों को हैरानी होगी, ये है एंग्जायटी का कार्ड और एंग्जायटी यहाँ पर भी आया। सो ये इंसान थोड़े नर्वस हो रहे हैं जो भी इन्होंने आपके लिए प्लान किया उसको लेकर। सो इसका नंबर 18 है, एट प्लस वन नाइन। फिर है हमारे पास द टेम्पल पाथ। सो इसको देखते हुए मुझे मेरे जहन में आती है कमिटमेंट, स्पिरिचुअलिटी। हो सकता है कि लिटरली ये इंसान आपसे कमिट करने के बारे में सोच रहे हों, आप आ, ये कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करने के बारे में सोच रहे हो, इसलिए नर्वस हैं, बिकॉज़ ये उनकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा डिसीजन है। ऑब्वियसली बिल्कुल इससे ज़िंदगी का एक नया फेज़ स्टार्ट हो जाएगा। सो इसलिए शायद ये इंसान थोड़े से एंक्शियस हैं कि वो कैसे आपको ये ऑफ़र देंगे, आपका रिएक्शन क्या होगा, फिर ये नई शुरुआत ज़िंदगी की कैसी होगी। वो एक्साइटेड भी हैं और नर्वस भी हैं, एंक्शियस भी हैं। सो कुछ लोगों के लिए मुझे लिटरली ये नज़र आ रहा है कि मे बी ये इंसान आपको प्रपोज़ करना चाह रहे हैं।
यानी ये कनेक्शन आपका उस लेवल पर जाने वाला है, बिकॉज दे रियली फील कि आप एक ऐसे इंसान हैं कि जिनको हम सफ़र बनाया जा सकता है। With this empress card they really feel कि यू आर द वन, आपके साथ वो ज़िंदगी बना सकते हैं, ज़िंदगी में ग्रो कर सकते हैं। Let's, oh God, we have soulmates number 41। So ये लवर्स कार्ड भी है हमारे पास, ये सोलमेट एनर्जी है और ट्विन फ्लेम भी, but regardless of labels, not for you number 6। So ये इंसान अगेन वही बात आ गई कि कभी कभार सोचते हैं कि नॉट फॉर मी, समटाइम्स वो सोचते हैं कि शायद वो आपको डिज़र्व नहीं करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा मिल गया, it's too good to be true, maybe it's like a dream come true. आपके बारे में जब सोचते हैं फिर अगेन दे रियली फील कि आप उनके सोलमेट हैं, आप उन्हीं के लिए बने हैं, बट समटाइम्स वो बहुत हैरान होते हैं। वही गाना फिर मेरे जहन में आ रहा है। सो समटाइम्स वो होते हैं डाउन और सैड और सोचते हैं कि शायद I don't deserve this person, because ये इंसान बहुत खूबसूरत है, हर लिहाज से अच्छा इंसान है और मुझ में बहुत सी कमियां हैं, मे बी ये इंसान ये सोचते हैं और इसलिए वो ये सोचते हैं कि this is not for me. So ये नंबर 6 है, ये भी नंबर 6 है। 6 किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। लेट्स सी ये इंसान और क्या सोचते हैं, whataretheythinking, क्या सोच रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, वो क्या सोच रहे हैं। Oh, give your relationship a chance. So maybe uh, कुछ लोगों के लिए जैसा मैंने कहा कि पहली दफ़ा रिलेशनशिप बनना, बनने जा रहा है, बाकियों के लिए रिलेशनशिप और ज़्यादा डीप होने जा रहा है। And then release your ex. So ये पास्ट को रिलीज़ करने की बात हो रही है, किसी का लिटरली कोई एक्स भी हो सकते हैं जिनको ज़िंदगी से निकालने की ज़रूरत है, भुलाने की ज़रूरत है, पास्ट एक्सपीरियंसेस को भुलाने की ज़रूरत है। सो आई फील कि अब टाइम आ चुका है कि आपके पर्सन भुला चुके हैं। आई रियली फील कि उन्होंने अपने पास्ट को ओवरकम कर लिया है, उसको वो टोटली भुला चुके हैं और आ, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, और तभी उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि वो अपनी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करेंगे इस रिलेशनशिप को लेकर। सो वो पास्ट के बारे में नहीं सोच रहे हैं। सो ये जो नई शुरुआत उनकी ज़िंदगी की वो आपके साथ चाहते हैं, उसमें वो थोड़े से हैं एंक्शियस कि क्या होगा, आगे कैसे चलेंगे, यू नो, बट वो एक्साइटेड भी हैं। सो लेट्स सी और क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन। सो ये आपके एक्स भी हो सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी में वापस आना चाहते हैं। Have patience. Number 17, love is patient and kind always.
And next we have simple acts of kindness. So I I do feel कि ये इंसान ये सोचते हैं कि आप उनके साथ बहुत ज़्यादा पेशेंट रहे हैं, आपने बहुत ज़्यादा उन्हें मार्जिन दिया है, बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग दी है, बहुत ज़्यादा आपने उन्हें वक्त दिया है अपना, और वो इस बात को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं कि आप उनके साथ बहुत ज़्यादा काइंड रहे हैं। I really feel कि आप उनके लिए बहुत कुछ करते हैं और जो छोटी छोटी चीज़ें आप उनके लिए करते हैं वो उन चीज़ों को नोटिस करते हैं with simple acts of kindness. कुछ ना कुछ आप करते हैं, बहुत ज़्यादा कुछ करते हैं। I really feel के um, जो और जो छोटी छोटी चीज़ें आप उनकी करते हैं, उनका ख्याल रखना, उनको एडवाइस देना, you know, ये सारी चीज़ें वो नोटिस करते हैं और इन सब चीज़ों को वो बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। मे बी वो आपसे कह नहीं पाते, एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, but they really appreciate your time, your attention, your affection. So ये इंसान, इनके दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा फीलिंग्स हैं, सोचने से भी ज़्यादा ये इंसान अपनी फीलिंग्स में नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्लानिंग भी करते हुए नज़र आ रहे हैं आपके लिए और इस कनेक्शन को आगे लेकर जाने की प्लानिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं। सो, आजकल ये इंसान काफ़ी ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं और इस रिलेशनशिप के बारे में। I don't know मैंने ये कार्ड क्यों निकाला, ये नहीं निकालना था because ये मैं ऑलरेडी एक इसमें से ले चुकी थी, बट एनीवे इस पर लिखा है power. You instinctively know what is right for you and you have the power to say no और to walk away at any time. So ये शायद आप में से किसी के लिए स्पेसिफिक मैसेज आ गया है कि चाहे कोई आपका सोलमेट है, ट्विन फ्लेम है, व्हाटएवर, अगर आपकी इंटुइशन आपको किसी चीज़ से मना कर रही है तो आपके पास आपकी फ्री will है, you have the power to say no. जब आप चाहें आप वॉक अवे कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि कोई चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है तो आपके पास आपकी फ्री will है, आपकी पावर है, आप जो चाहे फ़ैसला कर सकते हैं। सो, हमारे पास है the situation will improve. So ये इंसान इस कनेक्शन को ठीक करना चाहते हैं, आगे लेकर जाना चाहते हैं, ये ये कनेक्शन इम्प्रूव होगा and then within the next few weeks. So ये इंसान यही सोच रहे हैं कि अगले चंद हफ्तों में चीज़ें बेहतर होंगी, आपके साथ कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करेंगे और लिटरली uh, जैसा इस इन दोनों कार्ड्स के ऊपर लिखा है कि आने वाले चंद हफ्तों में आप लोगों का ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की तरफ जाने वाला है और आपके पर्सन यही प्लान कर रहे हैं। सो, अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आते हैं। आप फोकस रखिए अपने क्वेश्चन पर, हम देखेंगे कि आपका आंसर क्या है। साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे, आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है। Let's see.
Okay, so आप अपने क्वेश्चन पर फोकस रखिएगा। हमारे पास है eight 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 F two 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 X eleven eleven five zero, O भी कह सकते हैं आप इसको, नंबर फिफ्टी किसी के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। Y three M N V I K Z L. So हमारे पास आ गया है try again, let's try again. We have seven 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 five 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 U U M seven N T. Okay, your answer is yes. आपका आंसर यस आया है। सो, हमारे पास आ गया Y S P I seven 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 E V P S J B W number six W U and then eleven eleven. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए आपसे कैसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि जे टू आर सेलेक्ट किया था, इस कार्ड के साथ ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, whataretheythinking. सो ये उनकी ओवरऑल थॉट्स को रिप्रेजेंट करेगा। सो लेट्स सी, इसके ऊपर लिखा है playfulness, laughter is the best therapy, have some fun together and remember love is the greatest healer. So I feel कि आपके पर्सन मे बी हील करना चाहते हैं, but this playfulness, I feel कि ये इंसान आपके साथ एक playful, happy, light hearted time spend करना चाहते हैं, आपके साथ खुश रहना चाहते हैं, आपके साथ खुशी महसूस करते हैं और आई रियली फील कि बस वो आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। लेट्स सी, सिक्स कार्ड्स हम और लेंगे आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स के लिए। सो आई फील कि ओवरऑल ये इंसान मे बी खुश हैं आपके बारे में सोचकर, दे आर हैप्पी कि आप उनके साथ हैं, आप उनकी ज़िंदगी में हैं। लेट्स सी, हमारे पास है सीक्रेट्स। सो मे बी कुछ सीक्रेट्स हैं, कुछ छुपाया हुआ है आपके पर्सन ने। Defensive, walk away, okay, service, सो कोई हो सकता है कि आर्मी में हो, पुलिस में हो, बिज़ी। सो मे बी आपके पर्सन आजकल बिज़ी हैं, आपको टाइम नहीं दे पा रहे हैं। एंड then ऑब्स्टिकल्स। सो हो सकता है कि इस वक्त कुछ चैलेंजेस आप लोग फेस कर रहे हैं और इसी वजह से ये इंसान आपके साथ एक playful light hearted time spend करना चाहते हैं ताकि इन परेशानियों को आप कुछ देर के लिए भूल जाएं। काफ़ी बिज़ी रहे हैं आपके पर्सन रिसेंटली, टाइम नहीं आपको दे पाए हैं और मे बी उनकी ज़िंदगी में कुछ प्रॉब्लम्स चल रहे थे जो उन्होंने आपसे छुपाए हुए थे। सो, ये भी हो सकता है कि आप लोगों की सेपरेशन हुई हुई है with this walk away, but ये सेपरेशन टेम्परेरी है। सो लेट्स सी ये इंसान क्या सोच रहे हैं। I do feel कि वो आपके बारे में सोचते हैं, आपको मिस भी कर रहे हैं। लेट्स सी क्या सोचते हैं, whataretheythinking, ये इंसान क्या सोच रहे हैं। हमारे पास है द टावर। सो मे बी आप लोगों के दरमियान कोई टावर मोमेंट आया। यस, आप लोग सेपरेशन में हैं। द मून, ये है सीक्रेट्स, खामोशी, बट इमोशंस भी। Two of cups, okay, soulmate energy, five of pentacles. Bottom of the deck पर हमारे पास है सेवन ऑफ सोर्ड्स। यस, बहुत ज़्यादा सीक्रेट्स हैं, बहुत चीज़ें छुपाई हुई हैं आपके पर्सन ने, इमोशंस भी हैं बट आपके पर्सन हाइड कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। आई ऑल्सो फील कि मे बी इस वक्त आप लोगों की, क्योंकि ब्रेकअप हुआ हुआ है, बात बिल्कुल नहीं हो रही है, तो आपको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है कि ये इंसान आखिर क्या कर रहे हैं अपनी लाइफ में, कहाँ गायब हैं, बिल्कुल सोशल मीडिया पर भी एक्टिव नहीं है। सो आपको कहीं से भी कुछ पता नहीं चल पा रहा है कि ये इंसान आखिर क्या कर रहे हैं आजकल। सो यहाँ पे टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, Pisces, Cancer, Scorpio, Libra, Gemini, Aquarius, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ कि आप एनर्जी पे फोकस किया करें। अगर एनर्जी आपसे मैच हो रही है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है, स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना है। सो ये इंसान आपके साथ रीयूनियन का सोच रहे हैं, मे बी रिकन्सिलिएशन का सोच रहे हैं और आपसे मिलने का सोच रहे हैं। एंड आई फील कि जैसे उनको इस वक्त ये महसूस हो रहा है कि वो आपको हमेशा के लिए खो चुके हैं। दे रियली फील कि अब आप शायद उनकी ज़िंदगी में वापस नहीं आएंगे। विद द फाइव ऑफ पेंटिकल्स ये इंसान बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो रहे हैं आपको लेकर। They really feel the loss, उन्हें लॉस फील हो रहा है। सो वो सोच रहे हैं कि शायद मैंने इस इंसान को हमेशा के लिए खो दिया, बिकॉज़ आप लोगों के दरमियान कुछ हुआ है विद द टावर, कुछ uh, बहुत बड़ा हुआ है, फाइट uh, हुई कोई, बट uh, जो भी हुआ उसके बाद आप लोगों का ब्रेकअप हो गया और फिर खामोशी हो गई। सो आप दोनों इस वक्त एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हैं और आप दोनों को ही नहीं पता कि दूसरा कहाँ पर स्टैंड कर रहा है, दूसरा क्या सोच रहा है, अब ओपन है या नहीं दोबारा रिलेशनशिप बनाने के हवाले से। सो ये इंसान इस वक्त इसी डाउट में है और इसी सोच में है कि पता नहीं अब हमारा रिलेशन शायद कभी नहीं बनेगा। सो ये इंसान बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हैं, आई थिंक ये प्लेफुलनेस का कार्ड इसीलिए आया। ये इंसान सोच रहे हैं, रिफ्लेक्ट कर रहे हैं उस टाइम पर जब आप लोग साथ थे, आप लोग हंसी मजाक किया करते थे। अ, ये कनेक्शन उन्हें कितनी खुशी देता था, उन्हें कितना हीलिंग था उनके लिए, शायद वो ये सोचते हैं, अ, उसके उस टाइम के ऊपर रिफ्लेक्ट कर रहे हैं जब आप लोग साथ थे। सो ये तो टोटली एनर्जी चेंज हो गई है जो हमें फील हो रहा था पहले। अम, ये इंसान आई फील के काफ़ी सैड हैं और डाउन हैं, और आई डू फील कि जब वो आपके बारे में सोचते हैं तो उनके चेहरे पर एक स्माइल आती है कि हम दोनों कितने खुश थे, हम दोनों कितने क्रेज़ी थे। आई डोंट नो, बट कुछ सोचते हैं आपके बारे में तो उन्हें उनके चेहरे पर एक स्माइल आती है। लेट्स सी और क्या सोच रहे हैं ये इंसान, क्या सोचते हैं आपके लिए, whataretheythinking. Action, so yes maybe ये इंसान कोई एक्शन लेने का सोच रहे हैं। जैसा मैंने कहा कि ये इंसान चाहते हैं with the two of cups reconciliation, आपसे मुलाकात, and then man holding a coin. Yes, वो आपको ऑफर करना चाहते हैं एक नई शुरुआत। नंबर 43 है। सो क्लियरली नज़र आ रहा है कि ये इंसान दोबारा आपके साथ रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं और वो सोच रहे हैं कि वो आपको ये ऑफ़र कैसे दें। सो ये इंसान एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं लिटरली, और आपको ऑफ़र करना चाहते हैं ये पेंटिकल, ये, अ, रिलेशनशिप ऑफ़र करना चाहते हैं आपको। लेट्स सी और क्या सोच रहे हैं। सो आई फील कि ये इंसान आपको खोना नहीं चाहते हैं। आ, उन्हें बहुत ज़्यादा ये थॉट तकलीफ़ दे रही है इस वक्त, ये जो लॉस उन्हें फील हो रहा है वो इस फीलिंग में नहीं रहना चाहते हैं। We have deep knowing number 43, ये भी नंबर 43 है। And then new life number 39। So yes, with the new life, एक नया स्टार्ट, एक, अ, ज़िंदगी के एक नए फेज़ की शुरुआत आपके साथ करने के बारे में सोच रहे हैं, लिटरली जैसा इस कार्ड के ऊपर लिखा है। सो ये इंसान आपके साथ एक बड़ा ही, आप कह लें कि एक साइकिक और डीप कनेक्शन शेयर करते हैं और फील करते हैं, चाहे वो वर्ड्स में इस बात को एक्सप्लेन कर सकें या ना कर सकें। सो इस वक्त ये इंसान यही सोच रहे हैं कि उन्हें आपके साथ एक नया स्टार्ट चाहिए है, एक नई शुरुआत करनी है, प्लान कर रहे हैं। सो ये रीडिंग तो बहुत ज़्यादा सिमिलर है ग्रुप 1 से। अगर आप चाहें तो ग्रुप 1 भी देख लीजिएगा, हो सकता है उसमें भी आपके लिए कोई मैसेज हो। We have healing family issues. So हो सकता है कि आपके पर्सन के कुछ फैमिली इश्यूज़ थे जिनको वो हील कर रहे थे और अब वो आपकी तरफ आने के लिए रेडी हैं with this calling in your soulmate. अब वो आपको अपनी ज़िंदगी में वापस मैनिफेस्ट करने के लिए रेडी हैं। ये भी हो सकता है कि आप इनको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। सो ये आपके लिए एक साइन है कि आप बहुत जल्द मैनिफेस्ट करने वाले हैं अपने पार्टनर को अपनी ज़िंदगी में।
आ, और यहाँ पर अगर हम देखें आ, तो ये जो भी आप दोनों के दरमियान इश्यूज़ हैं उनको भी हील करना चाहते हैं। सो अगर यहाँ पर कोई फैमिली इशू नहीं है तो आप दोनों के दरमियान जो इशू हुआ उसको हील करना चाहते हैं। ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन ने अपनी फैमिली को प्रायोरिटी दी पहले, आ, आपको निगलेक्ट कर दिया, उन्होंने बोला कि मुझे अपनी फैमिली को लुक आफ्टर करना है, आ, मुझे डिफरेंट डायरेक्शन में जाने की ज़रूरत है। उन्होंने अपना पाथ चूज़ कर लिया था पहले, बट अब उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि वो डिफरेंट अंदाज में सिचुएशन को हैंडल कर सकते थे और उन्हें दुख है इस बात का कि उन्होंने आपको रिजेक्ट इस तरह से किया कि मुझे अपनी फैमिली ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है मेरे लिए। सो मे बी अब वो बैलेंस करना चाहते हैं जो भी उन्होंने पास्ट में उनका जो भी एक्शंस थे उनको बैलेंस करना चाहते हैं अब वो। सो लेट्स सी ये इंसान और क्या सोच रहे हैं। सो ये इंसान अब आपकी ज़िंदगी में वापस तो आना ही चाहते हैं। लेट्स सी वो और क्या सोच रहे हैं। ओ गॉड, ये ग्रुप वन के लिए भी आया था message, have patience and then romance, lavish the one you love with personal attention and affection. <clears throat> इसका नंबर 25 है, इसका 17 है और ये भी 17 है। सो, ये इंसान ऑब्वियसली आपकी लाइफ में वापस आना चाहते हैं, आप आपको अफेक्शन, अपना टाइम, अपनी अटेंशन देना चाहते हैं जो उन्होंने पहले नहीं दी थी। सो आई डू फील कि जो पहले उनसे गलतियाँ हुई उनको वो ठीक करना चाहते हैं, जो भी उन्होंने किया, आपको हर्ट किया, उन सब चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं। सो आई रियली फील कि ये इंसान आपके साथ फिर से एक नई शुरुआत चाहते हैं और खुशी-खुशी आपके साथ यू नो ज़िंदगी बिताना चाहते हैं, टाइम बिताना चाहते हैं। इसीलिए हमारे पास सबसे पहले प्लेफुलनेस का कार्ड आया था और अब हमारे पास रोमांस का कार्ड आ गया। सो आई डू फील कि ये इंसान अभी भी पेशेंस के साथ प्लानिंग कर रहे हैं, अभी भी बहुत जल्दी में नहीं है, थोड़ा सा टाइम लेंगे वापस आने में और आपको ये ऑफ़र करने में, ये नई शुरुआत ऑफ़र करने में थोड़ा सा टाइम लेंगे। सो आई रियली फील कि ये इंसान अब आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो चुके हैं और बहुत सीरियसली इस कनेक्शन के बारे में सोच रहे हैं। सो लेट्स सी, दो और कार्ड्स हम लेंगे, इसके बाद हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आएंगे। सो इस पर है be assertive. So I do feel कि ये इंसान, ओ गॉड, टेक एक्शन, ये इंसान सोच लिया है इन्होंने कि उन्हें क्या चाहिए। सो दे दे वांट यू और चीज़ों को वो आपके साथ हील करना चाहते हैं। और ये इंसान बहुत क्लियर है कि उन्होंने अब नेक्स्ट क्या करना है विद टेक एक्शन, और ये भी एक्शन का कार्ड था। सो आई फील कि ये इंसान अब सिर्फ अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं आपकी तरफ आने के लिए, वो यही सोच रहे हैं।
कि अब उन्होंने क्या करना है। सो, ये इंसान बहुत ज़्यादा क्लियर हैं, उनकी इंटेंशंस बहुत ज़्यादा क्लियर हैं कि उन्होंने अब एक्शन लेना है, आपकी तरफ आना है। सो आई फील कि आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं उनकी तरफ से कोई एक्शन, उनकी तरफ से कम्युनिकेशन, कुछ भी, कुछ ना कुछ वो करेंगे इस कनेक्शन को हील करने के लिए और इस पर वर्क करने के लिए। सो, अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आते हैं। आप फोकस रखिए अपने क्वेश्चन पर, हम देखेंगे कि आपका आंसर क्या है। साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स, आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number. So let's start. हमारे पास है 11 11 ओ ज़ीरो भी कह सकते हैं आप इसको, R G N D F E W Q. Try again. ये रीडिंग बहुत ज़्यादा हर लिहाज से सिमिलर है ग्रुप वन से। Three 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 X E E S F. So आपका आंसर है definitely, it's a yes, definitely. फिर हमारे पास है nine K three O. Number thirty भी किसी के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, किसी की एज हो सकती है। U two A Z two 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 U X F number one P D N six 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 Y A A M Q two two C number two M and then A. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि एस टू जेड सेलेक्ट किया था इस कार्ड के साथ, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं।
ये उनकी ओवरऑल थॉट्स को कार्ड रिप्रेजेंट करेगा। सो लेट्स स्टार्ट. इस पर लिखा है my beloved, though we may be physically apart, spiritually we are always united, for love transcends space and time, nothing is missing. So आपके पर्सन आपको ये बताना चाहते हैं कि आप ये मत फील करें कि ज़िंदगी में कुछ मिसिंग है। आप दोनों एक दूसरे को कंप्लीट करते हैं, चाहे साथ हों या एक दूसरे से दूर हों। आप दोनों का एक कनेक्शन स्पिरिचुअल है। ये भी हो सकता है कि इस वक्त आप सेपरेशन में हैं या कोई नाराज़गी चल रही है, बट आपके पर्सन आपको ये बताना चाहते हैं कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं और हमेशा आपसे डीपली कनेक्टेड हैं, चाहे आपके करीब हों या आपसे दूर हों। सो लेट्स सी, सिक्स कार्ड्स हम लेंगे उनकी ओवरऑल थॉट्स के लिए। क्या सोच रहे हैं आपके person, whataretheythinking. सो हमारे पास स्टॉकिंग। सो ये इंसान आपके सोशल मीडिया पर आपको स्टॉक करते हैं। फिर है हमारे पास strength. So they really feel कि आप उन्हें स्ट्रेंथ देते हैं, वो इस कनेक्शन को स्ट्रेंथन करना चाहते हैं, कोई डिसीजन लेने के बारे में सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा वो आपके लिए इमोशनल हैं, बहुत ज़्यादा इमोशंस हैं। And then we have almost there and then planning. So I feel कि ये इंसान कोई गोल है आपको लेकर उनका, and they are almost there, बस डिसीजन लेने के करीब हैं आपके बारे में, प्लानिंग करते हैं बहुत ज़्यादा आपको लेकर, and they really feel something for you. I feel बहुत फीलिंग्स हैं। लेट्स सी क्या सोच रहे हैं। सो ये इंसान प्लानिंग कर रहे हैं बहुत ज़्यादा आपके लिए और कोई डिसीजन लेने के बारे में सोच रहे हैं, और वो बस करीब ही हैं डिसीजन लेने के, कोई बड़ा डिसीजन है ये। लेट्स सी ये इंसान क्या सोच रहे हैं, क्या सोच रहे हैं वो, क्या सोच रहे हैं। सो, इस पर लिखा है डेथ। हो सकता है कि इस वक्त आप लोग सेपरेशन में हैं विद डेथ कार्ड। ये भी हो सकता है कि उन उनकी किसी करीबी की डेथ हो गई है और वो उनके लिए बड़ा चैलेंजिंग है ऑब्वियसली। फाइव ऑफ सोर्ड्स, बहुत ज़्यादा परेशान हैं। Next is two of swords. So ये है इनडिसीजन, ये डिसीजन लेना चाहते हैं, डिसाइडिंग फेज में हैं। The magician, yes, and then bottom of the deck पर हमारे पास है eight of cups. Okay, so ये इंसान बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, ये इंसान एक ओवर थिंकर हैं। यहाँ पर Libra, Gemini, Aquarius, Pisces, Cancer, Scorpio, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस, अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो आई फील एक तो बड़ा स्पेसिफिक मैसेज ये आ रहा है कि आपके पर्सन का कोई साइकोलॉजिकल इशू हो सकता है।
ये स्पेसिफिक मैसेज है, सबके लिए नहीं था। और उसका मेन रीज़न ये हो सकता है कि उनकी ज़िंदगी में कोई ट्रॉमा रहा है आ, किसी की डेथ से रिलेटेड या कुछ ना कुछ ज़िंदगी में उन्होंने खोया, कुछ बड़ा उनकी ज़िंदगी में मुश्किल वक्त कोई आया जिसकी वजह से वो ट्रॉमाटाइज्ड हैं आज तक, उस वक्त के बारे में वो सोचते हैं और उसका बड़ा असर है उनके उनके जहन पर। सो कोई ना कोई प्रॉब्लम आपके पर्सन का साइकोलॉजिकल नज़र आ रहा है। बाकियों के लिए I feel कि ये इंसान एक ओवर थिंकर हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ों के बारे में सोचते हैं, आ, मसला इतना होता भी नहीं है जितना वो बना देते हैं, बहुत ज़्यादा ये इंसान सोचते हैं और इस वक्त ये बहुत ज़्यादा परेशान हैं, डिसीजन लेना चाहते हैं कोई। Let's see ये क्या डिसीजन है। मुझे ये भी फील हो रहा है आप में से कुछ लोगों का ब्रेकअप हुआ हुआ है, सेपरेशन है with death card. Let's see ये टू ऑफ सोर्ड्स क्यों है हमारे पास। ओ God, we have king of cups. ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं विद द किंग ऑफ कप्स। ये मुझे पहले ही फील हो रहा था और आप देखें हमारे पास किंग ऑफ कप्स आ गया है, ट्रू जेन्युइन लव का कार्ड है। सो मे बी आप दोनों की कोई फ़ाइट हुई है, कोई डिसएग्रीमेंट हुआ है, ये इंसान बहुत ज़्यादा आपसे प्यार करते हैं and they really want to make a decision आपके लिए, मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं आपको। Let's see क्या मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं विद द मैजिशियन। ये भी हो सकता है कि आप मैनिफेस्ट कर रहे हो। नाइट ऑफ सोर्ड्स कम्युनिकेट करना चाहते हैं आपसे। I do feel कि ये इंसान आपसे अब और ज़्यादा फाइट नहीं करना चाहते हैं बिकॉज़ मे बी आप उनसे नाराज़ हैं, आप दोनों के दरमियान एक इमोशनल डिस्टेंस आया हुआ है और ये इंसान इनसे आपकी नाराज़गी बर्दाश्त नहीं हो रही है। सो ये बहुत ज़्यादा डाउन और सैड हैं और आपको खुश करने के लिए कुछ प्लान कर रहे हैं, कोई डिसीजन। I don't know ये क्या डिसीजन है, बट uh, कुछ uh, बड़ा सोच रहे हैं आपके बारे में। सो, ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं और uh, ये इंसान जेन्युइनली आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, बट राइट now आप दोनों के दरमियान डिस्टेंस है। कुछ लोगों के दरमियान फ़िज़िकल डिस्टेंस भी हो सकता है। लेट्स सी ये इंसान और क्या सोच रहे हैं। I do feel कि ये इंसान ये भी सोच रहे हैं कि मे बी आपने उनको कुछ हर्टफुल कहा था, वो आपके बातों से, आपने जो उन्हें कहा उसकी वजह से काफ़ी हर्ट हैं। सो वो आ, आपको नाराज़ नहीं देखना चाहते हैं, मनाना चाहते हैं आपको। लेट्स सी, हमारे पास है एनवी नंबर ट्वेंटी। सो ये भी हो सकता है कि कोई आप लोगों से जेलस है। फिर है हमारे पास healer of the ages number fifty one. आप में से कोई लिटरली हीलर हो सकता है, आ, कोई बहुत स्पिरिचुअल, कोई टैरो कार्ड रीडर, एस्ट्रोलॉजर, कुछ भी इस तरह से, कोई मोटिवेशनल स्पीकर भी हो सकता है। सो, बहुत पावरफुल आपकी एनर्जी है और बहुत स्ट्रॉन्ग आपकी पर्सनैलिटी है। सो मे बी आपके पर्सन आपकी स्ट्रेंथ से थोड़ा थोड़ा कभी कभी जेलस होते हैं, वो सोचते हैं कि आप कैसे इतने स्ट्रॉन्ग हैं, काश वो भी इतने स्ट्रॉन्ग हो। मे बी समटाइम्स वो थोड़ा जेलस होते हैं। um, मे बी आप कोई ऐसा काम करते हैं, बहुत से लोग आप आपको देखते हैं, आपको सराहते हैं, कभी कभी थोड़ा थोड़ा सा जेलस भी हो जाते हैं इस वजह से भी आपके पर्सन। बट uh, उससे भी ज़्यादा स्ट्रांगली ये मैसेज आ रहा है कि किसी की ईवल आई हो सकती है या कोई जेलस हो सकता है आप दोनों के इस कनेक्शन से। सो, ये इंसान हील uh, करना चाहते हैं इस कनेक्शन को, जो भी आप लोगों के दरमियान फ़ाइट हुई है, जो भी हुआ है, उसको हील करना चाहते हैं। सो, आज के तीनों ही पाइल्स एक दूसरे से बहुत ज़्यादा सिमिलर थे। तो आप अगर चाहें तो आज तीनों ही पाइल्स देख लीजिएगा। We have happy happy and then we have co create. So ये इंसान ये सोचते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी आपके साथ बिता सकते हैं और बड़ी खुशी वाली ज़िंदगी होगी, बड़ी हैप्पी लाइफ होगी उनकी आपके साथ। सो, आप you have the key to their happiness. They really feel कि आप उन्हें खुशी देते हैं। ये भी हो सकता है कि वो ये सोचते हैं कि उनकी ज़िंदगी में वाहिद खुशी आप हैं, सिर्फ आपकी वजह से उनकी ज़िंदगी में हैप्पीनेस है। वो ये भी फील करते हैं आपके लिए, सोचते हैं कि आप उन्हें कितनी खुशी देते हैं और आपका ना होना उनकी ज़िंदगी में एक एम्प्टीनेस है। जब आप नहीं होते हैं तो वो बहुत ज़्यादा लोनली होते हैं। दे रियली फील कि अब उनका कोई भी नहीं है, वो बिल्कुल अकेले हैं। So we have this could be the one. Could का लफ्ज़ हटा दीजिए, दे रियली फील के you are the one. And then keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectations. So they are really sorry uh, इस हवाले से कि मे बी जो आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं वो उस पर पूरा ना उतरें कभी, या वो वैसे नहीं है जैसा आप चाहते होंगे कि आपका पार्टनर हो। So they really want you to keep an open mind. They really want कि आप उन्हें एक्सेप्ट कर लें जैसे वो हैं। They don't want to be selfish, but वो चाहते हैं कि आप उन्हें एक्सेप्ट कर लें because they really need your love. और वो ये सोचते हैं कि आप उनके लिए वन एंड ओनली हैं और वो चाहते हैं कि आप उन्हें जज नहीं करें, एक ओपन माइंड के साथ उनके साथ चलें। तो ये इंसान ये आपके लिए सोचते हैं। लेट्स सी और क्या सोच रहे हैं ये। तो वो डरते भी हैं कि वो आपकी एक्सपेक्टेशंस पर पूरे नहीं उतर रहे हैं, कहीं आप उनसे दूर ना हो जाएं, you know. सो हमारे पास है लव इंड्योर्स, इस पर है नंबर फोर्टी थ्री। सो इस पर लिखा है love does not give up or lose faith, love is hopeful and withstands every situation. So I feel के uh, वो जो बात मैं पहले कर रही थी with keep an open mind, ये इंसान uh, नहीं चाहते कि आप उन पर कभी गिव अप करें। They really don't want that. Demonstrate love, number forty eight, find out what is important to those you love and act on it. So I feel कि ये इंसान इनके लिए बहुत मैटर करता है आपकी पसंद नापसंद। They really want to make you happy. वो आपको खुशी देना चाहते हैं, आपके लिए वो वो सारी चीज़ें करना चाहते हैं जो आपको खुशी देती हैं, बस आपको खुश देखना चाहते हैं ये इंसान। वो यही सोचते हैं कि वो आपको कैसे खुशी दें।
और वो नहीं चाहते कि आप उन पर गिव अप करें। <clears throat> सो, अगर अभी आप दोनों एक दूसरे से दूर हैं, आपके पर्सन ने आपके ऊपर गिव अप नहीं किया है और इसीलिए वो आपसे ही कह रहे हैं माय बिलवेड, चाहे हम एक दूसरे से जितने भी दूर हों बट हम स्पिरिचुअली एक साथ ही हैं, कनेक्टेड हैं। Let's see within the next few weeks and then perfect timing. So अगले चंद हफ्तों में, दो तीन हफ्तों में कुछ हो सकता है, कुछ बड़ा अच्छा आप लोग एक्सपीरियंस कर सकते हैं। हो सकता है आपके पर्सन कुछ प्लान कर रहे हैं अगले कुछ हफ्तों में, आई डोंट नो, बट कुछ ना कुछ वो प्लान ज़रूर कर रहे हैं। मे बी uh, ये जो डिसीजन है वो ये डिसीजन ले लेंगे अगले दो से तीन हफ्तों में, कोई बहुत बड़ा डिसीजन है। सो आई फील कि कोई कुछ पॉजिटिव होने वाला है अगले चंद हफ्तों में। सो, अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आएंगे और लेटर्स और नंबर्स देखेंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number. So let's start आपका येस और नो क्वेश्चन। सो हमारे पास है G W O L V B N. आपका आंसर है yes, it's a yes. Q Z Y U T B O C C Z D Y one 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 U eleven eleven three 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 M G A O D S D V J B M number nine H V I H J P number one and then number nine. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
सो जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.